नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं Time and Work से रिलेटेड जो पार्ट फाइव है, जिसमें हम क्वेश्चन 43 से 50 तक हम ये करने वाले हैं। जैसे कि आपको पता है कि हम यहाँ पर Rakesh Yadav सर के जो Class Notes हैं अर्थमेटिक, सबसे पहले अर्थमेटिक जो है हम कंप्लीट करेंगे। और इसमें हमने सबसे पहले जो टॉपिक लिया है वो Time and Work का है। इससे पहले की जो चार वीडियोज़ हैं उनकी एक अलग से प्लेलिस्ट बना दी गई है, तो जब अगर आपने वो वाली वीडियोज़ नहीं देखी है तो आप ये आ, मतलब पहले वो देखिए, फिर आपको ये जब देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। पीडीएफ के लिए भी मैंने आप लोगों को बहुत बार बताया हुआ है कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो वो डाउन वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, या कि ये जो बुक है वो आप लोगों को पीडीएफ फॉर्मेट में भी टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए अभी जो क्वेश्चन आपके सामने वो इंग्लिश में है, मैं आपको हिंदी में डिटेक्ट मैं कर दूंगा। अभी मेरे पास इतना रिसोर्स नहीं था कि मैं इसको हिंदी में यहाँ पे लिख पाता, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम हो रहा था। तो मैंने सोचा कि हिंदी में आप लोगों को बता दूंगा और आने वाले टाइम में कोशिश करूंगा कि हिंदी में यहाँ पर फोटो एट दी, ये देखिए ये जो एक फ़ोटो है, ऐसा नहीं कि मैंने इसको लिखा है, फोटो क्लिक करके ही यहाँ पर मैंने इसको अरेंज किया है। आने वाले टाइम में कोशिश करूँगा कि हिंदी की भी एक मेरे पास वो जो Class Notes हैं उसकी भी फ़ोटो यहाँ पर लगा दूँ मैं। खैर अभी के लिए मैं आप लोगों के लिए ऐसा करूँगा कि ये जो इंग्लिश में लिखा हुआ है इसको मैं हिंदी में भी ट्रांसलेट कर दूंगा ताकि आप लोगों को आसानी रहे। तो हम स्टार्ट करते हैं। आज का जो क्वेश्चन है 43 या कहीं कि इस वीडियो का जो पहला क्वेश्चन है, बोला गया है कि A starts a work and left after two days. कहते हैं कि ए ने काम करना शुरू किया, ए ने काम करना शुरू किया और लेफ्ट यानी कि उसने काम करना छोड़ दिया दो दिन के बाद, यानी कि ए कोई काम करने लगा और दो दिन होते ही उसने काम छोड़ दिया। And remaining work is done by B in nine days, और जो बाकी बचा वर्क यानी कि जो रिमेनिंग जो शेष बचा काम रह गया वो बी ने किया नौ दिन के अंदर। ध्यान देना कि ए ने दो दिन तक काम किया, फिर बी ने नौ दिन तक काम किया, तब जाके इन दोनों का जो किया हुआ जो काम है वो कंप्लीट हुआ। यानी कि इसका दो दिन का काम और बी का नौ दिन का काम, यानी कि बी की जो अभी एफिशिएंसी है, मान लो बी मान लेते हैं, उसको हम नौ से मल्टीप्लाई कर देते हैं। ए की जो एफिशिएंसी वो ए ही मान लो, उसको हम दो से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पर जो वर्क निकल कर आएगा वो टोटल वर्क निकल कर आ जाएगा, ये टोटल वर्क हो गया। अब आगे की जो लाइन बोली गई अब यहाँ पढ़ते हैं, if A left after three days then B complete the remaining work in six days. बोला गया कि अगर ए उसी काम को तीन दिन बाद छोड़ता, मतलब पहले तो दो दिन बाद छोड़ रहा था, अब अगर वो तीन दिन बाद छोड़े तो बी जो है बाकी बचा काम जो है वो छह दिन में कंप्लीट कर लेगा। अब एक और लाइन बोल दी गई, अब इसको ऐसा समझो कि ए जो है उसने तीन दिन तक अब काम किया, और बी ने तीन दिन के बाद, अब बी लग गया, बी ने कितने दिन तक काम किया, बी ने छह दिन तक काम किया। अब यहाँ पर ये काम कंप्लीट हो जाता है, तो यहाँ पर भी ये टोटल वर्क रहा, ये टोटल वर्क रहा। तो ये वाला जो टोटल वर्क है, जो पुराने वाली जो स्टेटमेंट दी गई थी उसके टोटल वर्क है, तो इक्वल ही होगा कि अगर दो दिन बी का ए काम करे और नौ दिन बी काम करे, वो बराबर ही होगा अगर ए तीन दिन काम करे और बी छह दिन काम करे। क्लियर हुआ भाई? काम तो दोनों का बराबर ही है ना, ऐसा तो नहीं है कि काम कम ज्यादा हो गया, काम तो सेम रहेगा। मान लीजिए दस कुर्सियां बना रहे थे तो दस कुर्सी यहाँ पर भी बनी, ए ने दो दिन तक कुर्सी बनाई, नौ ने, बी ने नौ दिन तक कुर्सी बनाई, तो टोटल दस कुर्सियां बना दी गई। यहाँ पर भी तो सेम रहा ना, ए ने तीन दिन तक कुर्सियां बनाई, फिर बी ने छह दिन तक कुर्सियां बनाई, टोटल दस कुर्सियां ही तो बन के निकली वहां पर। क्लियर हूँ? अब यहाँ पर एक मिनट, ये मैं रफ कर देता हूँ। अब आगे की स्टेटमेंट पढ़ते हैं। बोला गया कि then in how many days A and B can complete this work individually. बोला गया कि ए और बी इस काम को अकेले अकेले कितने दिन में कर देंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम पहले जो टोटल वर्क है वो निकाल लेते हैं कि टोटल वर्क है कितना, ठीक है। फिर एफिशिएंसी हो जाएगी हमारे सामने, एफिशिएंसी जैसे निकल कर आएगी फिर हम टोटल वर्क के डिवाइड कर देंगे उस एफिशिएंसी से, फिर हमें डेज मिल जाएंगे। क्लियर हुआ? अब यहाँ पर देखिए टू ए, अब इस स्टेटमेंट को अब देखिए आपके सामने ये स्टेटमेंट बन गई है। अब यहाँ पर क्या करना है देखिए, ये जो ए वाली जो ये हो गया हमारे सामने थ्री ए, इस टू ए को इधर ले आते हैं, माइनस कर देते हैं इस ए में से, इस सिक्स बी को यहाँ पर ले जाते हैं, इस नाइन बी में से माइनस कर देते हैं, तो सिक्स बी यहाँ पर आएगा तो माइनस हो जाएगा इस नाइन में से, तो यहाँ पर आपके सामने बचेगा, एक मिनट मैं लिख ही देता हूँ, नाइन बी माइनस का six B is equal to three A minus का टू ए। अब यहाँ पर आपके सामने बचा थ्री बी, यहाँ पर आपके सामने बचा अकेला ए। क्लियर हुआ? तीन में से दो गया, एक ही बचा ना। यहाँ पर एक लिखो या नहीं लिखो वो तो बात एक ही है ना, किसी भी चीज़ को मल्टीप्लाई आप वन से करते हैं तो वही नंबर आ जाते हैं। क्लियर हुआ? अब यहाँ पर अब हम क्या करते हैं, इस बी को इसके नीचे ले आते हैं, तो यहाँ बनेगा आपके सामने A by B is equal to three by one. Clear हुआ? तो ये होगी आपके सामने एफिशिएंसी की रेशो आ गई, एफिशिएंसी की क्या आ गई, रेशो आ गई। अब यहाँ पर देखिए ये थ्री एक्स हो गया ए की एफिशिएंसी, बी की एफिशिएंसी कितनी होगी, एक्स हो गई। अब टोटल एफिशिएंसी कर लीजिए, ये टोटल एफिशिएंसी है, टोटल एफिशिएंसी होगी हमारे सामने कितनी होगी, फोर एक्स हो गई। अब लेकिन ये टोटल एफिशिएंसी यानी कि दोनों एक साथ तो काम नहीं कर रहे, अलग अलग काम कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप इनकी एफिशिएंसी को अलग अलग रख के मल्टीप्लाई करवा दीजिए। मतलब कि आपने यहाँ पे क्या रखा, ए रखा है, ए की एफिशिएंसी क्या आई हुई है, थ्री एक्स आई हुई है, तो टू इंटू में थ्री एक्स कर दिया तो आपके सामने आ गया थ्री एक्स। यहाँ पर नाइन को आपने मल्टीप्लाई कर दिया बी से, बी की एफिशिएंसी क्या है, एक्स प्लस में नाइन एक्स। क्लियर हुआ? तो टोटल आपके सामने आ गया फिफ्टीन एक्स। क्लियर? अब यहाँ पर आपके सामने पूछा गया कि अगर दोनों अलग अलग काम करें तो इस फिफ्टीन एक्स, ये टोटल वर्क आया आपके सामने, ये टोटल वर्क निकल कर आया आपके सामने, ठीक है, ये टोटल वर्क निकल कर आया। टोटल वर्क कितना हुआ, फिफ्टीन एक्स। अब देखिए यहाँ पर आपके सामने ए की एफिशिएंसी थ्री एक्स, तो आप इसको थ्री एक्स से डिवाइड कर दीजिए, तो एक्स से एक्स कटेगा थ्री, यहाँ पर आएगा फाइव, तो यानी ए जो है वो पाँच दिन में काम करेगा। क्लियर। फिर बी कितने दिन में काम करेगा, तो फिफ्टीन एक्स है, एक्स को डिवाइड कर दीजिए इससे, एक्स से एक्स कट जाएगा तो यहाँ पर आएगा पंद्रह दिन, तो बी जो है वो पंद्रह दिन में काम खत्म कर देगा। अब यहाँ पर आप सोचें कि सर ये एक्स लेना जरूरी है क्या, मत लीजिए। देखिए लास्ट में जाके एक्स एक्स तो कटेगा ना, ये मैंने उनके लिए लिया है जिनको थोड़ी बहुत दिक्कत आ जाती है। ये हमने इनकी क्या एक्चुअल एफिशिएंसी आई क्या, नहीं, ये रेशियो आई है। रेशियो और एक्चुअल में बहुत ज़्यादा फर्क है। आप ऐसा समझ, इनमें से कोई कॉमन नंबर था वो कट गया था, वो समझ लीजिए वो कॉमन नंबर एक्स ही तो था इनके अंदर। तो यहाँ पर जो है वो एक्स मैंने एक तरीके से आपको समझाने के लिए कि वो कॉमन नंबर एक्स ही था इनके अंदर। अगर आप लोगों का एक्स नहीं लेना है तो मत लीजिए, आप सीधा ही मल्टीप्लाई करेंगे इनको टू से, इसको थ्री से और नाइन को इस वन से, तो आंसर तो आपके सामने फिर भी निकल के आना है, क्योंकि एट दी एंड एक्स से तो एक्स कट ही जाएगा ना। ये हो गया आपके सामने, ये इतना एक मेथड। एक दूसरा मेथड भी है, आप उसको अगर देखें तो देखिए आप जरा इस स्टेटमेंट पे गौर करिए कि ए अगर दो दिन काम करता है, ए अगर दो दिन काम करता है, बी उसके बाद नौ दिन काम करेगा और वो काम कंप्लीट हो जाएगा। क्लियर। अब देखिए अगर ए जो है वो तीन दिन काम करें, देखिए पहले जो है यहाँ पर लिखते हैं, पहले ए जो है वो दो दिन काम कर रहा था और बी को उस काम को फिर खत्म करने में कितने दिन लग रहे थे, नौ दिन लग रहे थे। अब अगर हम ए से तीन दिन का काम करा लें तो बी कितने दिन में काम खत्म कर देगा, छह दिन में। तो अगर आप इस चीज को ध्यान से समझें तो देखिए उसका एक दिन बढ़ा, ए का एक दिन बढ़ा और बी के कितने दिन कम हो गए, माइनस तीन दिन, तीन दिन कम हो गए। यानी कि ए का एक दिन का काम बराबर है बी के तीन दिन के काम के बराबर। अगर आप ऐसे समझे तो यहाँ देखिए काम तो आपके सामने वही आया ना। देखिए ए का एक दिन का काम, ए जो है वो एक दिन में जितना काम करता है, बी तीन दिन में काम करता है। ये तो वही बात है। यहाँ पे देखिए हमने क्या किया, दो से तीन दिन कर दिया ए का और बी का नौ से घट के छह दिन हो गया। तो हम ऐसे कह सकते हैं ना कि जितना ए एक दिन में काम करता है, बी जो है उतना ही तीन दिन में काम करता है। क्लियर हुआ कैसे? देखिए एक दिन बढ़ाने से बी के तीन दिन कम लगे, तो इससे तो ये चीज क्लियर होना है कि ए का एक दिन बराबर है बी के तीन दिन के बराबर। और ये सब चीजें आपको नहीं भी करनी पड़ेंगी, ये सारा जो है आप हटा दीजिए, आपके सामने ये चीजें आप हटाएंगे तो आप सीधा यहीं से आप क्या है इनकी रेशो, एफिशिएंसी की रेशो जो है वो यहाँ से निकाल सकते हैं और वर्क आप यहाँ पे निकाल कर इनका इंडिविजुअल डे भी यहाँ से निकाल सकते हैं। I hope so ये जो क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गया होगा। इसके आगे जो हम क्वेश्चन करने वाले हैं फोर्टी फोर, वो वैसा ही क्वेश्चन है। देखिए A started a work and left working four days, भाई ए ने काम करना शुरू किया और चार दिन बाद उसने काम करना छोड़ दिया, मतलब कि ए ने चार दिन तक तो काम किया, plus B finish the remaining work in next eighteen days, और बी ने जो बाकी बचा काम है वो अगले अठारह दिन में खत्म काम किया, तो अठारह दिन का बी का काम हो गया। इक्वल टू हम करेंगे had A left the work after working for six days, अगर ए काम छह दिन तक करता और उसके बाद छोड़ता, तो यानी ए ने अब छह दिन तक काम किया, then B would have finish the remaining work in next twelve days, तो बी जो है उस काम को बारह दिन में खत्म कर पाता। काम तो वही हो गया ना, मतलब कि जो हमने जो पिछला क्वेश्चन किया सेम वही हो गया, वही स्टेटमेंट बन के आ गया आपके सामने। इस फोर ए को आप यहाँ लेके आ जाइए, इस ट्वेल्व बी को आप यहाँ लेकर आ जाइए, तो यहाँ आएगा six B is equal to, यहाँ पर आएगा आपके सामने सिक्स में से फोर गया यानी कि टू ए, यहाँ से हम कर देंगे, यहाँ थ्री, यहाँ वन, यहाँ ए, यहाँ बी आ जाएगा। क्लियर हुआ? ये बी इसके नीचे चला जाएगा। आप सोचेंगे कि सर ये बी ऐसे कैसे हो गया, क्लियर। तो अब देखिए यहाँ पर आपके सामने एफिशिएंसी की रेशियो आ गई। टोटल वर्क आप यहाँ से निकाल दीजिए, किसी भी इक्वेशन है इसके अंदर आप पुट कर दीजिए, ए की वैल्यू यहाँ पर पुट करेंगे फोर इंटू में थ्री प्लस में एटीन इंटू में वन, तो ये आएगा बारह प्लस अट्ठारह इज इक्वल टू थर्टी। अब पूछा गया है कि ए और बी अलोन इस काम को कितने दिन में करेंगे, भाई ए की एफिशिएंसी तीन है तो तीन को इस तीस को हम तीन से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा दस। बी की एफिशिएंसी कितनी है, वन है, इस तीस को हम डिवाइड करेंगे वन वन से, तो आपके सामने आंसर क्या आ जाएगा थर्टी। तो आपके सामने इंडिविजुअल डे भी निकल कर आ जाएंगे। पूछें कि दोनों मिलकर इस काम को कितने दिन में करेंगे, तीस है, चार से आप डिवाइड करिए, यहाँ दो आएगा, यहाँ पंद्रह, ये आएगा आपके सामने सात पॉइंट पाँच, यानी साढ़े सात दिन में जो है काम खत्म हो जाएगा। तो ये इंडिविजुअल भी आप निकाल सकते हैं, टुगेदर भी आप निकाल सकते हैं। ये हो गया आपके सामने। फिर दूसरी चीज़ अगर आप समझें तो यहाँ पर देखिए ये चार दिन में काम कर रहा था, बी चार दिन में काम कर रहा था, ए सच्ची ए चार दिन काम कर रहा था, और यहाँ पर बी फिर को बी को कितने दिन लग रहे थे, बी को अट्ठारह दिन लग रहे थे। अब ए को अगर हम दो दिन बढ़ा दें, देखिए ए के अगर हम दो दिन बढ़ा दें, ए के अगर हम दो दिन बढ़ा दें तो बी को कितने दिन लगेंगे, बी को फिर बारह दिन लगेंगे। तो आप यहाँ से अगर समझें तो यहाँ पर तो इसके दो दिन बढ़े, यहाँ पर तो इसके दो दिन बढ़े, और यहाँ पर इनके बीच में कितना डिफरेंस आ गया, छः का डिफरेंस, माइनस का छः का डिफरेंस आ गया। तो हम कह सकते हैं ना कि ए के दो दिन का काम बराबर है बी के छः दिन के काम के बराबर। क्लियर हुआ? तो ये वही चीज़ है जो भी मैंने आप लोगों को पिछले क्वेश्चन बताई। आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं और ये आपके सामने एक पूरा एक कॉन्सेप्ट वाइज क्वेश्चन तो हो ही गया आपके सामने। और आपको क्या करना है वहाँ पे कुछ ना कोई कॉन्सेप्ट तो नहीं लिख के आना ना paper में, आपको तो एग्जाम में क्वेश्चन सोल्व करना है, तरीक जल्दी से जल्दी उसको सोल्व करना है। तो आपके सामने वो जल्दी से तरीका क्या हो सकता है, आप उन चीज़ों को समझिए और उनमें से जो एक मेथड निकल कर आता है ना कि उसको पकड़ने की कोशिश करिए। देखिए ये कोई ऐसा नहीं है कि आ, आप ये करेंगे तो इससे क्वेश्चन गलत हो जाएगा, ये चीज़, ये आपका शार्प माइंड ही है और आप ही इस चीज़ को निकाल पाते हैं। मैंने कोई अलग से कोई किताबें नहीं पढ़ी हैं, यहीं से पढ़ पढ़ कर इन्हीं में से इन चीज़ों को निकाला हुआ है मैंने। आप भी वो जब कोशिश करेंगे तो इन चीज़ों को आसानी से निकाल पाएंगे। खैर इतना जल्दी मैं नहीं कहूँगा कि आप एकदम से ही चीज़ों को निकाल पाएंगे या फिर एकदम ट्रिक में बहुत ज़्यादा, ट्रिक तो नहीं कहूँगा इस चीज़ को मैं, ट्रिक कहना तो गलत है क्योंकि ये इसी कॉन्सेप्ट में से निकले हुई चीज़ है। तो इन चीज़ों को एकदम से बनाने लगेंगे, थोड़ा टाइम लगेगा, प्रैक्टिस लगेगी, तब ये चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। और जब तक नहीं आ रही हैं तो आपके सामने पूरा कॉन्सेप्ट तो है ही, उससे आप इस चीज़ को सोल्व कर लीजिए। ये हो गया आपके सामने फोर्टी फोर्थ क्वेश्चन। अब हम करेंगे फोर्टी फिफ्थ क्वेश्चन। सेम वही कॉन्सेप्ट आधारित है जो हमने अभी तक दो क्वेश्चन किए हैं। देखिए फिर से मैं आपको क्वेश्चन पढ़ देता हूँ, और ये क्वेश्चन मैं नहीं करने वाला हूँ, ये आप लोगों को ही करना है। देखिए A started a work and left working after four days. A जो है चार दिन काम करता है और फिर काम छोड़ देता है। तो देखिए चार दिन काम किया ए ने, B finish the remaining work in next ten days. B ने उस काम को दस दिन में फिर खत्म कर दिया जो बचा हुआ काम था। क्लियर। अब आगे क्या बोला गया है, had A left the work after working for eight days. अगर ए जो है आठ दिन बाद काम छोड़ता, ए जो है आठ दिन काम, आठ दिन बाद काम छोड़ता, B would have finish the remaining work in next ten five days. तो बी जो है उस काम को पांच दिन में खत्म कर देता। तो ये आपके सामने स्टेटमेंट बन के आ गई। वही सेम कॉन्सेप्ट पे आधारित क्वेश्चन है जो अभी तक हमने forty four, forty third, forty four जो क्वेश्चन हमने किया है, सेम वही है। ये क्वेश्चन इसलिए रिपीट यहाँ पर किए हैं ताकि आप लोगों को एक बार खुद से करने का भी मौका मिले। अब आप जो है इस क्वेश्चन को खुद करिए। आगे मैं चलता हूँ क्योंकि देखिए ये वही है, ऐसा नहीं है कि आप सोचें कि इससे क्वेश्चन नहीं निकलेगा। स्टेटमेंट मैंने आप लोगों के सामने रख दी है। अब आ जाते हैं हम फोर्टी सिक्स्थ क्वेश्चन पे। मुझे लग रहा है मैं ज़्यादा स्पीड से करवा रहा हूँ, मुझे ऐसी फीलिंग हो रही है। खैर धीरे धीरे करेंगे इस चीज़ों को। बोला गया है P Q R are three typist. इसमें यहाँ पर आप लोगों को हिंदी में भी देखने को मिल रहा है। जो मुझे हिंदी में मिला ना, मैंने आप लोगों के लिए वो रखा है। पिछले क्वेश्चन मुझे हिंदी में नहीं मिले, इसलिए नहीं ले पाया। ये जो मैं आप लोगों को Class Notes करवा रहा हूँ, एक्चुअल में क्या है, ये नए वाले Class Notes हैं। मेरे पास पुराने वाले Class Notes की तो पीडीएफ थी, पीडीएफ भी थी, बुक बुक भी है, तो उनकी तो है मेरे पास, लेकिन नए वालों की सिर्फ एक ही टाइप की है, उसमें इंग्लिश इंग्लिश है, हिंदी नहीं है मेरे पास। तो इसलिए कई क्वेश्चंस में आपको हिंदी देखने को मिल रही है, नहीं कई क्वेश्चंस में नहीं देखने को मिलेगी। कोशिश करूंगा कि आने वाले टाइम में हिंदी भी ले लूँ। हिंदी जो मतलब आप लोगों के लिए Class Notes है वो हिंदी में टाइप हुए हों या हिंदी में ट्रांसलेट हों, वो को बुक भी ले लूँ, ताकि आप लोगों को इंग्लिश के साथ साथ हिंदी में भी आप लोगों को वहाँ पे क्वेश्चन प्रोवाइड करवा सकूँ। यार जब तक नहीं मिल रहा है तब तक ऐसे काम चला लीजिए, कुछ एक के मिलेंगे, कुछ एक के नहीं मिलेंगे, जिनके नहीं मिलेंगे उनको ट्रांसलेट मैं कर दूंगा आप लोगों के लिए। और डरना नहीं है, सोचो यार ये तो इंग्लिश में आ गया, चीज़ें कैसे सॉल्व होंगी, कोई हाई फाई इंग्लिश नहीं है यहाँ पर, मैं आप लोगों को समझाने के लिए तो बैठा ही हूँ। अब यहाँ पर देखिए बोला गया है P Q R are three typist. P Q R जो है वो तीन टाइपिस्ट हैं, यानी कि टाइपिंग करने वाले।
Working simultaneously can type 216 pages in 4 hour. देखिए पी क्यू आर जो है वो एक साथ काम करते हैं, पी क्यू आर ये एक साथ काम करते हैं और 4 घंटे लगातार काम करते हैं तो वो 216 पेज छाप देते हैं। मान लीजिए पी जो है वो कुछ भी पेज छापता होगा, एक्स मान लीजिए, क्यू जो है वो वाई पेज छापता होगा एक घंटे में, आर जो है वो वाई छः जेड पेज जो है वो छापता होगा एक घंटे के अंदर। कि इनके एक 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 घंटे का गया तो 4 घंटे तक लगातार इन तीनों ने काम किया तो 216 पेजेस जो है वो छप कर आ गए। क्लियर। अब बोला गया है in 1 hour R can type as many pages more than Q as Q can type more than P. देखिए यहाँ पर आप देखेंगे आर जितना एक घंटे में पेज छापता है क्यू से ज्यादा, उतना क्यू ही एक घंटे में पेज छाप देता है पी से ज्यादा। मतलब आर और क्यू के बीच में जितना डिफरेंस है वो बराबर है क्यू माइनस पी के डिफरेंस के। मतलब ये आर जो क्यू जो है आर से जितने कम पेज छाप रहा है, क्यू जो है आर से जितने कम पेज छाप रहा है उतना ही पेज कम पी जो है वो क्यू से कम छाप रहा है। देखिए यहां पर आपको हिंदी में मिलेगा, आ, एक घंटे में आर क्यू से उतने ज्यादा पेज टाइप कर लेता है जितना क्यू पी से ज्यादा पेज टाइप कर लेता है। इस स्टेटमेंट को आप जितनी बार पढ़ेंगे उतनी ही क्लियरिटी आएगी। अब यहां से आप देखेंगे अगले जो क्वेश्चन, अगली जो लाइन बोली गई है, R can type as many pages in 5 hours as P in 7 hours. R जो है जितने 5 घंटे में पेज छापता है, मान लीजिए आर हमें नहीं पता कितने छापता है, आर ही मान लेते हैं, 5 घंटे में जितने पेज छापता है उतना पी जो है 7 घंटे में पेज छाप देते हैं। ये हो गया। अब यहां से आप क्या करेंगे, इनकी एफिशिएंसी निकाल देंगे, तो आर बाय पी लिखेंगे तो ये सेवन फाइव यहाँ पर चला जाएगा तो सेवन बाय फाइव आ जाएगा। अब यहाँ पर आप लिख लीजिए, ये है आर सेवन, ये है पी फाइव, क्यू की वैल्यू आपके सामने निकल कर आ जाएगी। क्यू की वैल्यू मैं यहाँ पर निकाल देता हूँ। देखिए ये पी को मैं इधर लेके आ रहा हूँ, पी को मैं यहाँ लेके आ जाता हूँ, तो आर प्लस पी, ये क्यू माइनस का इधर चला जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो क्यू प्लस क्यू यहाँ हो जाएगा आपके सामने टू क्यू। ये आर और पी की वैल्यू आपके सामने निकल कर आई है सेवन और फाइव, यानी कि seven x plus five x लिखिए, क्योंकि ये रेशो में है, ठीक है, ऐसा नहीं समझिए कि इनकी एक्चुअल एफिशिएंसी निकल कर आई है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए तो यहाँ हो गया आपके सामने twelve x is equal to two Q. हमें तो सिंगल क्यू की वैल्यू चाहिए, तो यहाँ पर हम सिंगल क्यू की निकाल कर आएंगे तो सिक्स एक्स। क्लियर हुआ। अब यहाँ पर देखिए पी की वैल्यू हमारे सामने कितनी है, पी की वैल्यू है फाइव एक्स, क्यू की वैल्यू हमने निकाल ली सिक्स एक्स, आर की वैल्यू हमने निकाल ली सेवन एक्स। तो इन दोनों को, ये ये थोड़ा सा एक साथ लग गया, एक मिनट, इसको मैं थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ। ये हो गया सिक्स, ये एक्स। अब चार घंटे तो हमें नहीं चाहिए ना, हमें तो एक घंटे की वैल्यू चाहिए। तो हम चार को यहाँ पे लेके जाएंगे, ये माइनस इसको डिवाइड करेगा तो ये आएगा आपके सामने फिफ्टी फोर। तो यहाँ पर इन दोनों, इन तीनों को हम प्लस कर लेते हैं, ये आएगा eighteen x is equal to fifty four. X की वैल्यू आपके सामने निकल कर आएगी थ्री। तो यहाँ पर जो इनके बीच में जो एक्स जो कॉमन नंबर था वो क्या था, थ्री था। अब पूछा गया है कि तीनों अलग अलग प्रति घंटे कितने पेज छाप लेते हैं। प्रति घंटे हम इनको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो पी की वैल्यू आएगी फिफ्टीन, इसकी हम मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से तो एटीन, इसको हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी वन। इन तीनों का आप प्लस करके देखेंगे तो आपको पता चलेगा फिफ्टी फोर ही इनका टोटल सम आ रहा है। तो ऐसे आप क्वेश्चन कर सकते हैं इस चीज़ को भी। ये हो गया आपके सामने forty six question. Forty seventh question बिल्कुल सेम है फोर्टी सिक्स क्वेश्चन के तरीके से। एक बार जरा आप खुद ट्राई करिए, वीडियो को पॉज करिए, एक बार ट्राई करने की कोशिश करिए कि आप लोगों को समझ में आया कि नहीं आया। I hope so आप लोगों ने खुद करने की कोशिश की होगी। देखिए जब तक आप खुद करेंगे नहीं तब तक आप लोगों को वो चीज़ें समझ नहीं आएंगी। केवल एक बार वीडियो देख लेने से लगेगा कि यार मुझे तो आ गया, वो तब तक नहीं हो सकता जब तक आपने खुद ट्राई नहीं किया हो, खुद आपने अपने हाथ से पेन पकड़कर कॉपी के अंदर उस क्वेश्चन को सोल्व करने की कोशिश नहीं की हो, तब तक वो चीज़ नहीं आने वाली है। खैर यहाँ पर आते हैं। Three typist working together eight hours per day can type nine hundred pages in twenty days. अब बोला गया है कि हिंदी में भी है, तीन टाइपिस्ट ए बी सी प्रतिदिन आठ घंटे सात काम करके बीस दिन में नौ सौ पेज छाप लेते हैं। तो मैं कह लेता हूँ तीन टाइपिस्ट मेरे पास है ए बी और सी, आठ घंटे काम करते हैं रोज के, बोला गया एट आवर्स पर डे, और कितने दिन काम कर रहे हैं, बीस दिन। कितना पेज छाप लेते हैं इसे, नौ सौ पेजेस वो छाप लेते हैं, नौ सौ पेजेस वो छाप लेते हैं। यहाँ से जीरो से जीरो मैं कैंसिल कर देता हूँ, टू यहाँ पर आएगा फोर्टी फाइव, तो यह आ गया आपके सामने A plus B plus C, इसको एट से मल्टीप्लाई is equal to forty five. अब आगे देखिए, बोला गया है यहाँ से the number of pages typed by A in four hours equal to number of pages typed by C in one hour. यानी ए जो है चार घंटे में जितने पेजेस छापता है सी जो है उतना एक घंटे में छाप लेता है। तो यहाँ पर ए बाय सी की जो यहाँ पर आपके सामने एफिशिएंसी आएगी वन बाय फोर। क्लियर। आगे की जो लाइन बोली गई है, how many pages typed by C in one hour if in a day B type as many pages more than A as C types as many pages more than B, यानी कि बी जितने पेज ए से ज़्यादा छापता है उतने ही सी बी से ज़्यादा पेज छाप लेते हैं। यानी कि इसको मैं अगर स्टेटमेंट बनाऊं तो ऐसा है कि बी और ए के बीच में जितना डिफरेंस आता है उतना सी और बी के बीच के डिफरेंस आ जाता है। क्लियर हुआ। अब यहाँ से बी को बी इधर लेके आएंगे तो टू बी हो जाएगा, ये ए इधर आ जाएगा, माइनस का है तो सी प्लस ए हो जाएगा। ये आपके सामने यहाँ पर इनकी एफिशिएंसी की रेशियो निकली हुई है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे x four x plus x is equal to two B, यहाँ पर हो जाएगा आपके सामने फाइव एक्स, फाइव एक्स, ये टू इसके नीचे आ जाएगा टू, तो b is equal to two point five x, यानी कि ढाई हो जाएगी उसकी वैल्यू। तो ए की वैल्यू आपको पता है, बी की वैल्यू आपको पता है, सी की वैल्यू पता है। अब आप निकाल सकते हो अकेले सी की वैल्यू, सी की वैल्यू निकालनी है तो करिए, तो ए की जगह रख दीजिए एक्स, बी की जगह रख लीजिए, क्या रखेंगे, बी की जगह हम रख देंगे कहाँ लिखा two point five x plus C की जगह हम रख देंगे फोर एक्स, इनको हम जोड़ेंगे तो ये आएगा seven point five x, seven point five x multiply में एट है is equal to forty five है। ओके, तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, x की वैल्यू निकालेंगे। x की वैल्यू हम जब निकालेंगे तो यहाँ पर हम लेके जाएंगे इस एट को इसके नीचे, इस सेवन पॉइंट फाइव को भी इसके नीचे, तो forty five divide by seven seventy five into में एट, इसका पॉइंट जो है वहाँ पर ऊपर चला जाएगा। तो ये x की वैल्यू निकल कर आ जाती है हमारे सामने। हमें तो क्या चाहिए, हमें चाहिए फोर एक्स की वैल्यू, क्योंकि c की वैल्यू क्या है, फोर एक्स है, फोर एक्स की वैल्यू चाहिए, तो हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे फोर से। तो फोर से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर आप देखिए फोर से ये टू आया, ये फाइव आया, ये फाइव ने यहाँ पे फिफ्टीन आया, यहाँ पर थ्री आया, यानी कि जो सी जो है वो एक घंटे में कितने पेजेस छाप देता है, थ्री। क्लियर हुआ। तो ये हो गया आपके सामने फोर्टी सेवन्थ क्वेश्चन। अब देखिए ऑनलाइन पे या फिर जो वीडियो आप लोगों को रिकॉर्डिंग मिल रही है उसमें सबसे बड़ा बेनिफिट यही होता है कि आप उस वीडियो को कितनी बार ही देख लीजिए, आप लोगों को समझ में नहीं आया तो फिर से रिवाइंड करिए, मतलब पीछे ले जाइए वीडियो को, वहाँ से फिर से देखिए, एक बार नहीं हज़ारों बार, लाखों बार, अनगिनत बार आप इसको देखें। ऐसा नहीं है कि बार बार कहना पड़े अरे सर समझ नहीं आया फिर से समझाइए, आप उस चीज़ को पीछे जाकर भी समझ सकते हैं। क्लियर। तो इसमें कंजूसी मत करना, अरे दोबारा नहीं बोला आप फिर से बोलिए, आपके पास वो ऑप्शन है। सबसे बड़ा बेनिफिट यही है। अब फोर्टी एट्थ क्वेश्चन पे आते हैं। फोर्टी एट्थ क्वेश्चन कहता है अरे कहाँ गया, चल नहीं रहा, चल गया। फोर्टी एट क्वेश्चन कहता है three man dig a pit of three hundred twenty four metre in six days, कि तीन आदमी है एक गड्ढा खोदते हैं तीन सौ चौरासी मीटर छः दिन के अंदर, ठीक है। In first shift second person is so efficient more than the first person as third person is efficient than the second person. अब इसको एक बार ऐसे समझाते हैं, पहले तो हम तीन पर्सन बना लेते हैं, ठीक है। थ्री मैन है, थ्री मैन में ऐसे कर लेता हूँ, ये ए हो गया, ये बी हो गया और ये सी हो गया। अब ये फर्स्ट पर्सन है, ये सेकंड पर्सन है और ये थर्ड पर्सन है। लेकिन ऐसा नहीं है कि फर्स्ट पर्सन फर्स्ट शिफ्ट में ही काम कर रहे हैं, फर्स्ट पर्सन अलग शिफ्ट में काम कर रहा है, वो सेकंड थर्ड कोई भी शिफ्ट हो सकती है, वो हम यहाँ पर पढ़ेंगे तब हमें पता चलेगा। ऐसे ही बी किसी भी शिफ्ट में काम कर रहे हैं। तो बोला गया है in first shift second person, यानी फर्स्ट शिफ्ट के अंदर कौन सा पर्सन है, सेकंड पर्सन। तो यहाँ मैं इसके ऊपर लिख देता हूँ, ये होगी आपके सामने फर्स्ट शिफ्ट, फर्स्ट शिफ्ट। तो बी जो है वो फर्स्ट शिफ्ट में काम कर रहा है, ठीक है। बोल रहा है इन फर्स्ट शिफ्ट, यानी फर्स्ट शिफ्ट में जो सेकंड पर्सन है, जो सेकंड पर्सन यानी जो बी है, इज सो एफिशिएंट, वो इतना एफिशिएंट है more than first person, more than first person, वो ए से इतना एफिशिएंट है जितना थर्ड पर्सन एफिशिएंट है सेकंड पर्सन से। यानी ये वही है, आप क्वेश्चन को रिलेट करके देखेंगे ना कि अभी जो हमने पहले वाला क्वेश्चन किया है या स्टार्टिंग वाला जो हमने क्वेश्चन किया था, आई होप सो वही था क्या स्टार्टिंग वाला, ये रहा, ये फोर्टी सिक्स वाला, ऐसा ही इन्होंने स्टेटमेंट यहाँ पर बना के दिया है। यहाँ पर टाइपिस्ट को मिलाकर, यहाँ पर इनको मिलाकर वो एफिशिएंसी को इन्होंने क्या किया, कंबाइन करके दिखाया है। तो बोला गया है कि जो फर्स्ट शिफ्ट वाला जो सेकंड पर्सन है उतना ही आ, किससे एफिशिएंट है, ए से, यानी फर्स्ट पर्सन से, जितना कि जो थर्ड पर्सन एफिशिएंट है सेकंड, सेकंड पर्सन से। अब इसको मैं अगर स्टेटमेंट में लिखूं तो ऐसा है कि B minus A is equal to C minus B, ये ऐसी बात है। अब देखिए तो ए जो है वो काम कर रहा है थर्ड शिफ्ट के अंदर, बी सी जो है वो काम कर रहा है सेकंड शिफ्ट के अंदर, ठीक है। अब पूछा क्या गया, अब इसको देख लेते हैं। The work that first person do in fourteen hour, यानी कि ये जो फर्स्ट पर्सन है ये चौदह दिन में जितना काम करता है, that much work is done by third person in ten days. इसके द्वारा यानी सी के द्वारा यही काम जो है वो दस दिन में कर दिया जाता है। तो अगर अब यहाँ से हम इनकी एफिशिएंसी की रेशो निकालें तो ए बाई सी यानी कि फाइव बाई सेवन। अब यहाँ पर आप देखिए इसको हम बी को यहाँ पे क्या देते हैं टू बी, ये सी प्लस ए हो गया। अब two B is equal to C की और ए की वैल्यू दी हुई है ट्वेल्व एक्स और बी की वैल्यू आ जाएगी आपके सामने सिक्स एक्स। अब पूछा गया है find how many metre per shift are dig by first person, यानी कि पहले पर्सन के द्वारा कितना गड्ढा खोदा गया, ठीक है।
अब यहाँ पर फर्स्ट पर्सन के द्वारा पूछा गया कितना गड्ढा खोदा गया उसकी शिफ्ट में, उसकी थर्ड शिफ्ट में कितना गड्ढा खोदा गया। तो यहाँ पर आप निकाल लीजिए, देखिए A plus B plus C ये तीनों मिलकर काम कर रहे हैं, छः दिन तक काम कर रहे हैं, कितना गड्ढा खोद रहे हैं पूरे दिन में, यानी पूरा दिन का काम हुआ ना, first person second person third person, यानी कि आठ घंटे आठ घंटे आठ घंटे चौबीस घंटे हुए, यानी एक दिन का काम हुआ। ऐसे इन्होंने छः दिन तक काम किया तो तीन सौ चौबीस मीटर गड्ढा खोद दिया। तो अब मैं बताऊं कि एक दिन में उसने कितना कर दिया, इस छः को इसके नीचे लेके जाएंगे, छः को इसको डिवाइड कर देंगे, यहाँ पर आएगा आपके सामने फिफ्टी फोर, यानी A plus B plus C मिलकर एक दिन में फिफ्टी फोर मीटर जो वो गड्ढा खोद देते हैं, फिफ्टी फोर मीटर जो वो गड्ढा खोद देते हैं। अब यहाँ पर पूछा गया है कि ए अकेला एक दिन में कितना गड्ढा खोदता होगा, यानी कि अपनी शिफ्ट में कितना गड्ढा खोद देता होगा। तो देखिए ए की वैल्यू हमारे सामने फाइव एक्स, बी की वैल्यू हमारे सामने दी हुई है सिक्स एक्स, सी की वैल्यू हमारे सामने seven x is equal to fifty four. तो यहाँ पर हम इनको ऐड करेंगे तो ये आएगा eighteen x is equal to fifty four. X की वैल्यू आ जाएगी आपके सामने कितनी, थ्री। अब इस थ्री को मल्टीप्लाई कर दो इस फाइव से, तो फाइव इंटू में थ्री यानी कि फिफ्टीन मीटर, फिफ्टीन मीटर जो है वो गड्ढा कौन खोद देगा, ए खोद देगा अपनी शिफ्ट के अंदर। हर एक के आप निकाल सकते हैं, चाहे वो बी हो चाहे वो सी हो, इन सब चीज़ों को आप निकाल सकते हैं आसानी से, अगर आप लोगों की चीज़ समझ में आ गई होगी। उम्मीद है आप लोगों को ये क्वेश्चन जो है अच्छे से समझ में आएगा। इससे पहले वाले जो क्वेश्चन मैंने आप लोगों को करवाए वो भी आप लोगों को अच्छे समझ में आ गए होंगे। अगर स्पीड ज़्यादा तेज़ है तो उसके लिए आप कमेंट सेक्शन में ओपन रहता है, वहाँ पे आप बता सकते हैं कि सर स्पीड तेज़ है थोड़ा इसको कम करिए, क्योंकि क्या होता है कि मैंने देखा है कि आ, कई बच्चे काफ़ी तेज़ स्पीड में भी देखते हैं, तो उनके उनको माइंड में रखते हुए मैं क्या कर रहा हूँ कि एक बार थोड़ा तेज़ बोल कर देख रहा हूँ, शायद क्या हो कि उनका फ़ायदा हो लोगों को, मतलब ज़्यादा क्या है खुद टाइम नहीं देना चाहते वो। आज की डेट में जैसा देखते हैं कि हमें जल्दी से जल्दी कोई चीज़ समझ में आ जाए, ज़्यादा टाइम हमें ना दे, तो उस चीज़ को मैं ध्यान में रखते हुए ये वीडियो जो है थोड़ी तेज़ तेज़ मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे। फिर भी अगर आप लोगों को लगता है कि सर ये बहुत ज़्यादा तेज़ है, हमें इतना तेज़ नहीं चाहिए, हमें एक स्लो बहुत आराम से चीज़ों को समझना है, तो आप वो भी आप बता सकते हैं, आपके अकॉर्डिंग वहाँ पर हम काम कर लेंगे। ओके, तो अब आ जाते हैं फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन पे। यहाँ पर बोला गया है A and B, A and B can complete work in thirty days, they start work together and after twenty three days B left the work and the whole work complete in thirty three days. Find the time in which A alone can complete the work. यानी कि ए और बी किसी काम को तीस दिन में करते हैं, दोनों ने साथ मिलकर काम करना शुरू किया और तेईस दिन बाद बी काम छोड़कर चला गया। अब बचा कौन, ए।
और पूरा काम जो है वो तैंतीस दिन में होता है। तो बताओ ए अकेला कितने दिन में काम पूरा कर सकता है? तो इसको समझिए। देखिए ए प्लस बी अगर एक साथ लगे रहें, कोई इनमें से ना जाए, तो ये दिन, ये काम कितने दिन में खत्म हो जाएगा? तीस दिन में खत्म हो जाएगा। ये टोटल वर्क हो गया आपके सामने। भाई आप टोटल एफिशिएंसी को टाइम से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो आपको क्या मिलता है? वर्क ही तो टोटल वर्क ही तो निकल कर आ जाता है। तो ये इनकी एफिशिएंसी होगी, ये टाइम हो गया, तो ये टोटल वर्क निकल कर आ गया आपके सामने। फिर बोला गया, उन्होंने दूसरी लाइन ये बोल दी, मान लो कि भाई उन्होंने तेईस दिन तक काम किया, यानी कि ए प्लस बी ने तेईस दिन तक काम किया। अब कौन छोड़ के चला गया? अब बी भाष्य जो है वो चले गए, अब बचा कौन? ए। तो अब काम क्या हुआ? तैंतीस दिन में खत्म हुआ, तैंतीस दिन में खत्म हुआ, टोटल तैंतीस दिन लगे, तेईस दिन तो यहाँ लग गए, बचे कितने दिन? दस दिन और बचे। अब दस दिन तक कौन लगा रहा होगा? अरे यही तो लगा रहा होगा। क्लियर हुआ? अब इसको ऐसे सोल्व कर लेते हैं, इस थर्टी को मल्टीप्लाई करेंगे हम तो यह आएगा thirty A plus thirty B is equal to twenty three A plus twenty three B plus ten A. अब यहाँ पर आप इसको ऐड कर दीजिए ए को ए में, तो ये हो जाएगा आपके सामने thirty three A plus twenty three B. यहाँ पर आप ले गए thirty A plus thirty B, ये आपके सामने स्टेटमेंट बन गई। अब इस ए को आप यहाँ लेके आइए, इस ट्वेंटी थ्री को आप यहाँ लेकर आइए, तो आप देखिए यहाँ पर आपके सामने बनेगा ये सेवन सेवन बी, एक मिनट ये क्या चल रहा है, एक मिनट ये क्या हो रहा है, हाँ तो ये आपके सामने आएगा seven B is equal to three A, ये थ्री यहाँ आ जाएगा, बी इसके नीचे आ जाएगा, तो ए बाय बी आपके सामने निकल कर आएगा three by seven by three. अब पूछा गया है कि ए अकेला इस काम को कितने दिन में करेगा, तो यहाँ पर आप देखिए इन दोनों की एफिशिएंसी यहाँ पर आप रख दीजिए टोटल एफिशिएंसी मल्टीप्लाई में टोटल टाइम, तो टोटल एफिशिएंसी आपके सामने दस है मल्टीप्लाई में तीस, तो टोटल वर्क कितना निकल रहा है, तीन सौ यूनिट वर्क निकल कर आ गया। पूछा गया है कि ए अकेला इस काम को कितने दिन में करेगा, तो थ्री हंड्रेड बाय सेवन, इतने दिन में जो ये काम खत्म होगा। क्लियर हुआ? ये हो गया आपके सामने फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन। अब आ जाते हैं हम फोर्टी फोर्टी नाइन्थ हो गया, फिफ्टी पचास जो इस क्वेश्चन इस वीडियो में जितना मुझे क्वेश्चन कराने थे पचास तक ही करवाने थे, यानी कि आज की इस वीडियो में आपको आठ क्वेश्चन मिल जाएंगे। मैं ज़्यादा क्वेश्चन भी नहीं रख रहा हूँ क्योंकि फिर वही बहुत ज़्यादा लेंथी वीडियो बन जाती है, एक बर्डन सा आ जाता है, इतनी इतनी लंबी वीडियो कैसे देखें, तो छोटी वीडियो रख रहा हूँ ताकि आप आसानी से उस वीडियो को कवर भी कर सकें, आपको समझ भी आ सके। लंबी वीडियो बनाने का फ़ायदा ही क्या है, जब अगर बच्चा वो देख ही नहीं रहा है, उसको फ़ायदा ही नहीं हो रहा है, उसको बोरियत महसूस हो रही है। अब ऐसा तो नहीं है कि पढ़ाते पढ़ाते मैं आप लोगों को चुटकुले सुनाने लग जाऊँ, वो चीज़ें तो मुझे करनी है नहीं। पढ़ाई को मैं पढ़ाई के तरीके से लेना पसंद करता हूँ। अब आते हैं यहाँ पर पचासवें क्वेश्चन पे, सेम वही है, आप लोगों को इस क्वेश्चन को करना है, एक बार खुद से ट्राई करिए। थोड़ा सा इसमें स्टेटमेंट में चेंज दिया गया है, अरे कहाँ गए, हाँ यहाँ पर इस चीज़ को लेकर आप हिंदी में पढ़ेंगे आप लोगों को आसानी से समझ में आ जाएगा। एक बार जरा खुद ट्राई करिए, वीडियो पॉज करिए, इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करिए। I hope so आप लोगों ने खुद एक बार ट्राई किया होगा, ट्राई किया होगा, अगर नहीं भी हुआ होगा तो कोई भी बड़ी बात नहीं, नहीं हुआ तो अच्छी बात है ना, एटलीस्ट आपने ट्राई किया, आपको पता चला कि आप कहाँ पर अटके हैं, कहाँ पर आपको लगा है कि मुझे यहाँ पे हेल्प की जरूरत है, कहाँ प्रॉब्लम आई है। आप अपनी प्रॉब्लम समझ पाएंगे तभी आप उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम पे काम कर पाएंगे और आप लोगों को वो क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आएगा या वो कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि आप लोगों ने वहाँ ट्राई किया हुआ है और आपको वहाँ पे महसूस हुआ है कि यहाँ मुझे ज़रूरत है इस चीज़ को समझने की। चलिए यहाँ पर बोला गया है कि ए और बी कोई काम करते हैं, वो चौबीस दिन में वो काम खत्म कर देते हैं। तो मैं कहता हूँ ए प्लस बी कोई काम जो है वो चौबीस दिन में ख़त्म कर देते हैं। बोला गया कि ए जो है अकेला टू बाय थर्ड वर्क जो है वो टोटल वर्क का टू बाय थर्ड वर्क कितने दिन में ख़त्म कर देगा, अगर उन्होंने बीस दिन तक तो एक साथ काम किया, ए प्लस बी ने बीस दिन तक काम एक साथ किया, फिर उसके बाद छब्बीस दिन में काम खत्म हो गया, छब्बीस दिन में काम खत्म हुआ टोटल, यानी कि छः दिन और लगे। किसको लगे, बी को लगे, क्योंकि ए जो है वो वहाँ पर काम छोड़कर चला गया था। अब यहाँ पर हम आते हैं, ए को निकालना है हमें, ए टोटल वर्क का, टोटल वर्क का टू बाय थर्ड वर्क कितने दिन में ख़त्म कर देगा, टोटल वर्क का टू बाय थर्ड कितने दिन में ख़त्म कर देगा, ये हमें निकालना है। तो ये वही हो गया, फिर से वही चीज़ें हम करते हैं। ठीक है, ये ट्वेंटी फोर ए हो गया, ट्वेंटी फोर बी हो गया, आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर ट्वेंटी ए हो गया प्लस ट्वेंटी बी हो गया प्लस सिक्स बी हो गया, तो आप इसमें ऐड करेंगे तो ये ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा, ये ट्वेंटी सिक्स बी आ जाएगा, प्लस इज इक्वल टू यहाँ पर ट्वेंटी ए है, यहाँ ट्वेंटी फोर ए है प्लस ट्वेंटी फोर बी है। अब यहाँ पर आप इस ए को इधर लेके आइए, इस ट्वेंटी फोर को यहाँ पर लेके आइए, तो यहाँ आएगा four A is equal to two B, इससे ये कट जाएगा, तो यहाँ पर आपके सामने ये ए इसके नीचे आ जाएगा, बी के साथ वन है तो यहाँ पर आएगा two by one is equal to B by A. ये आपके सामने आ गई, आपके सामने टोटल एफिशिएंसी रेशो आ गई आपके सामने। अब यहाँ पर आप रख दीजिए इस रेशो को, तो यहाँ आया टू प्लस वन, अब मैं एक्स इसलिए नहीं रख रहा हूँ क्योंकि एक्स एट द एंड में कटना ही कटना है, टू प्लस वन यानी कि थ्री इंटू में ट्वेंटी फोर, ये हो गया आपके सामने टोटल वर्क। लेकिन हमें टोटल वर्क तो नहीं करवाना, टोटल वर्क का क्या करवाना था, टू बाय थर्ड करवाना था। कितनी एफिशिएंसी से, ए की एफिशिएंसी वन है, तो यहाँ पर आपके थ्री से थ्री कट जाएगा, ट्वेंटी फोर को हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टी एट डेज जो है यहाँ से निकल कर आ जाएगा अड़तालीस दिन में, यानी ए जो है टोटल वर्क का टू बाय थर्ड अड़तालीस दिन में वो काम ख़त्म कर लेगा। तो आज की इस वीडियो में इतने ही हम क्वेश्चन रखते हैं, ज़्यादा लेंथी वीडियो मैंने नहीं बनाई है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो, ये जो क्वेश्चन है वो अच्छे से समझ में आ रहे होंगे।
आ रहे हैं तो मुझे कैसे बता सकते हैं कि लाइक करके, या फिर सबसे अच्छा ऑप्शन है कमेंट सेक्शन ओपन है, वहाँ पर अपने डाउट लिख के कि सर मुझे ये चीज़ समझ नहीं आई या फिर मुझे ये चीज़ अच्छी लगी, आप अपने राय मुझे देंगे ना तो उसके अकॉर्डिंग ही वर्क होगा। आप लोगों के लिए ही यहाँ पर काम कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि मुझे अपने लिए यहाँ अपने आप को समझाना है, ऐसा तो नहीं है ना। मुझे तो आते हैं, मुझे तो आप लोगों को समझाना है, लेकिन बेस्ट वे मुझे वो निकालना है कि आप लोगों को अच्छे समझ में आए। वो कैसे होगा, आप लोग खुद मुझे बताएंगे कि सर मुझे ऐसे चीज़ों को समझना है, तो उस बिहाफ पे वहाँ पर काम होगा। क्लियर? तो आज के लिए इतना रखते हैं। फिर से पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this.